इतिहास गवाह है कि जब जब इस देश में किसी ने दलित जाति के लिए कुछ बोला है, उसका नाम इतिहास के पन्नों में दब के रह गया है। ऐसे ही एक महान कलाकार जो कि फिल्म जगत के संगीतकार थे, उन्हें सिर्फ जाति के कारण भुला दिया गया। फिल्म जगत के महान संगीतकार shailendra को सुनते ही शायद कभी ये बात जहन में नहीं आई होगी। भारतीय सिनेमा के इतिहास में कालजयी गीतों की रचना करने वाले shailendra को कभी कोई बड़ा पुरस्कार नहीं मिला। उनका जीवन जातीय भेदभाव की परछाइयों के साए में बड़ा और बेहद मुफलिसी के बीच खत्म हुआ। इसी का नतीजा था कि shailendra सिनेमाई ज़मीं के अजीम फनकार होते हुए भी जाति के चलते भुला दिए गए। शैलेश का असली नाम था शंकर दास केसरीलाल। वह मूल रूप से बिहार के आरा के धूपपुर गांव के घुसी चमार जाति के थे। उनका जन्म पाकिस्तान के रावलपिंडी में 30 अगस्त 1923 को हुआ। उनके पिता सेना में अधिकारी थे। उनके पिता की तबीयत खराब होने पर उनका परिवार जब बहुत मुश्किलों में फंस गया तो वह लोग उत्तर प्रदेश के मथुरा में उनके चाचा के पास आकर रहने लगे। मथुरा से हुई बेहद गरीबी के बीच शैलेश ने हाई स्कूल तक की पढ़ाई पूरी की। हाई स्कूल परीक्षा में shailendra ने उत्तर प्रदेश में तृतीय स्थान प्राप्त किया। इलाज के पैसे ना होने की वजह से अपनी इकलौती बहन को उन्होंने अपनी आंखों के सामने ही खो दिया। बचपन में जब शैलेश हॉकी खेला करते थे, लेकिन साथ खेलने वाले लड़के उनकी जाति को लेकर बुरा व्यवहार करते थे। उन्हें अक्सर ये तंज सुनना पड़ता था कि अब तो यह लोग भी खेलेंगे। परेशान होकर उन्होंने खेलना ही छोड़ दिया। पढ़ाई पूरी करके वह मुंबई आ गए। वहां रेलवे में नौकरी की, पर अधिकारियों के परेशान करने के कारण वह भी छोड़नी पड़ गई। उन्हें कविता का शौक था, इसीलिए एक कविता पाठ समारोह में उनका राज कपूर से मिलना हुआ और यहीं से उनकी सिनेमा जगत की एंट्री भी हुई। शैलेश ने एक से बढ़कर एक खूबसूरत गीत गाए।
शैलेश रवि गीतकार, अभिनेता, संवाद लेखन। शैलेश रवि गीतकार, अभिनेता, संवाद लेखक और फिल्मकार निर्माता भी रहे हैं। अपनी पहली फिल्म तीसरी कसम के निर्माता एवं गीतकार शैलेश जी स्वयं ही थे। बदकिस्मती से उन्नीस में बनी यह फिल्म शैलेश जी की आखिरी फिल्म रही। इस फिल्म के निर्माता के लिए शैलेश ने ऊंची ब्याज दर पर ऋण लिया था, लेकिन दुर्भाग्यवश ना तो यह फिल्म समय पर रिलीज हो सकी और ना ही इसका खास प्रचार हो सका। एक बेहतरीन फिल्म होने के बावजूद यह फिल्म खिड़की पर अधिक कमाई ना कर सकी। इस प्रकार शैलेश जी का पैसा डूब गया और वह कर्ज के बोझ तले दब गए। इस असफलता शैलेश जी का मन सिनेमा जगत से हट गया। भारत में जब तथाकथित अपार कस्टल ब्राह्मण क्षत्रिय होने की बात को छाती ठोक कर बताते हैं तो उनका यह जातीय दंभ सबको नॉर्मल लगता है, लेकिन वहीं पर जब कोई दलित अपनी आइडेंटिटी को लेकर अटल करता है तो उसे जातिवाद होने का तमगा थमा दिया जाता है। बहरहाल shailendra ने तमाम मुश्किलों के बाद भी खुद के सपनों का पीछा किया और वह मुकाम हासिल किया जो आज तक कोई गीतकार हासिल ना कर सका। वह एक बहुजन के रोल मॉडल हैं। तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर। उन्होंने 800 से ज़्यादा गीत गाए और उनके लिखे ज़्यादातर गीतों का बेहतर लोकप्रिय हासिल हुई। इनके कई सारे लेख जो हम उन्होंने अपने गीतों में वंचना का शिकार हो शिकार लोगों की पीड़िता को जुबान दी। अपने गानों में उन्होंने समता मूलक समाज निर्माण और मानवता विचारों को शब्दों में पिरोया है। उन्होंने दबे कुचले लोगों को संघर्ष का नारा दिया है, जिसमें फिल्म जगत की सभी जानी मानी हस्तियां बड़े उत्साह के साथ शामिल होती हैं। शैलेश जी के गाने बहुत ही ऐतिहासिक हैं और दिल की गहराइयों को छूने वाले हैं। उनके गाने आज भी हर आयु के लोग सुनना और गुनगुनाना पसंद करते हैं। उनके जन्म दिवस के मौके पर हर वर्ष मुंबई में शैलेंद्र नाइट्स का आयोजन किया जाता है, जिसमें फिल्म जगत की सभी जानी मानी हस्तियां बड़े उत्साह के साथ शामिल होती हैं। शैलेश जी का 14 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ को मुंबई में निधन हो गया। इसी के साथ हमने एक और महान व्यक्ति को खो दिया।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।